रामपूर नाम का एक गाउँ था जहां सीता बाई और मनोहर आम की खेती किया करते थे एक बेटा राहूल हाली में शहर से इंजीनिरिंग की पढ़ाई करके लोटा था दूसरा बेटा राजेश और बहु सुश्मा आम की खेती में हाथ बटाय करते थे मनोहर और सीता बाई हर साल आम की फसल बाजार में जाकर बेचा करते थे इस तरह जब भी मनोहर हाट लगाता तो ग्राहकों की लाइन लग जाती थी क्योंकि मनोहर बहुत अच्छे से अपने आम के पेड़ों की देख भाल करता था जिससे उसके आम पूरे शहर में सबसे स्वादश टाम होते थे आम बेचकर मनोहर और सीता भाई गहर आ जाते है उठो बाल गोपाल सुबह हो गई मैं तुम्हारे लिए माखन मिश्री और हलवा लाई हूँ सीता भाई भगवान क्रिश्न की बहुत बड़ी भग थी लेकिन घंटी की आवाज सुनकर राहुल की नीन खुल जाती है राहुल की बात को अंसुना करते हुए सीता भाई घंटी बजाना जारी रखती है राहुल गुस्सा करते हुए कंबा लोड कर सो जाता है राहुल बेटा उट सुबह हो गई है जल्दी से हाथ मुध होकर नाश्टा कर ले और खेत जाकर अपने भाईया भावी की मदद कर क्या मा तुम मुझे चैन से सोने भी नहीं देती हो सुबह सुबह जल्दी उठा देती हो क्या मैंने इंजीनिरिंग की पढ़ाई खेती करने के लिए की थी मुझे से भाईया की तरह छोटे मुटे काम नहीं होगे खेती को छोटा मुटा काम मत पूल उसी खेती की वज़ह से तु इंजीनिरिंग की पढ़ाई पूरी कर पाया है मनोहर और राजेश बड़ी महनत से अपने आम के बाग में सिचाई कर आम के पेड़ की देख भाल करते है मनोहर खेत से घर आता है आंगन में खड़े होकर सीता भाई को आवाज लगाता है ये टोकरी तो बहुत भारी है जी ऐसा क्या ले आए खेत से इस बार आम की फसल बहुत अच्छी हुई है और समय से पहले ही आम पग गए है ये वो आम है जो रात में अपने आम पेड़ों से गिर गए थे तो बहुत घर ले आया मैं जल्दी से ये आम अपने कानह को दे कर आती हूँ सीता भाई टोकरी से सारे आम निकाल लेती है और क्रिष्ण जी के मंदिर के सामने रख देती है मनोहर राहुल के कमरे में जाता है राहुल अभी तक सोया हुआ था मनोहर की बात मान कर राहुल खेत चला जाता है मनोहर की बात मान कर राहुल अपनी जिम्मेदारी समझेगा और खेती बाड़ी में हाथ बटाएगा मैं तो उसे बोल बोल कर थक गई हूँ कि जब तक नौकरी नहीं मिलती तब तक अपने भाई और पिता की मदद करे लेकिन वो सुनता ही नहीं है उसकी अगली रात बहुत तेज तूफान आता है और पानी भी बरसता है जिस वज़े से आम की पूरी फसल खराब हो जाती है मनोहर को जैसे ही ये बात पता लगती है हम बरबाद हो गए अब हम लाला के पैसे कैसे चुकाएंगे वो हमारी जमीन चीन लेगा मैं मेरे कानह से प्रार्थ ना करूँगी वो हमारी मदद जरूर करेंगे क्या मा तुम भी कैसी पागलो जैसी बात है कर रही हो कलियोग में भगवान मदद करने नहीं आते तो चुपकर अगर तू मदद करता तो आज ये सब नहीं होता सभी आम तूट गए होते और बाजार में बिग भी गए होते ये जो भी हुआ है वो सब तेरी वजह से हुआ है हाँ भीया आप सही कह रहे हो लेकिन सीता भाई कृष्ण जी के मंदर के सामने हाथ चोड़ कर बैठ जाती है अरे मैंने सुना है मनोहर का बेटा शहर से पढ़ाई करके घर लोड़ चुका है शहर में नौकरी नहीं मिले क्या क्या लाला जी आज कल नौकरी मिलना भगवान से भेट होने के बराबर ही है आज कल नौकरी का मिलती है बेचारे मनोहर का दिन ही खराब चल ला है अरे हाँ कल रात तो मनोहर के आम की फसल भी बारिस में बरबाद हो गए भीया अब पता चलेगा बच्चु मनोहर बड़ा शोक था बेटे को इंजीनिरिंग पढ़ाने का हें इस बार तो पक्का तुम्हें अपनी जमीन मुझे बेचनी ही होगी ये लोका ना आज सिर्फ माखन और मिश्री है हलवा नहीं बनाया कल क्या हुआ वो सब तो तुम जानते ही हो घंटी की आवाद सुनकर सुष्मा राजेश मनोहर राहुल सब आ जाते हैं माजी आज रसोई में कुछ भी नहीं है खाने में क्या बनाओ पैसे भी नहीं है जो थे वो सब आम की खेती में लगा दिये ये आम बाजार में जाकर बेच देना और जो पैसे मिले उनसे कुछ खाने के लिए ले आना भीया मैं भी आपके साथ चलूँगा राजेश और राहुल वो सब ही आम एक टोकरी में भर कर बाजार ले जाते हैं राजेश और राहुल से वो सब ही आम सेट धनी राम खरीद लेता है आम के बदले जो पैसे मिलते हैं उन पैसों से वो दोनों राशन खरीद कर घर ले जाते हैं लेकिन घर की आर्थिक हालत को देखकर राहुल परिशान था क्या फाइदा इतनी बढ़ाईगा ना तो मुझे कहीं नौकरी मिली उपर से पिताजी ने मेरे उपर कितने सारे पैसे खर्च की है उसका कर्ज अलग बढ़ चुका है तभी राहुल को आज पास एक साधु बाबा की कुट्या दिखती है साधु को ध्यान में देखकर राहुल ने उनसे समधान लेने की सोची और साधु के पास गया और हाथ जोड़ कर बैठ गया कुछ देर बाद साधु ने आखे खोली बाबा के सवालों से राहुल हैरान हो गया तुम्हारी मा भगवान कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त है कानहा जी जरूर सब कुछ ठीक कर देंगे बेटा तुम घर जाओ क्योंकि भगवान अपने भक्तों की परीक्षा जरूर लेते हैं लेकिन साथ नहीं छोड़ते बाबा की बात सुनकर राहुल को थोड़ी तसल्ली मिलती है शाम हो चुकी थी इसलिए बाबा को प्रणाम कर राहुल घर आ जाता है लेकिन तभी घर में कोई है जी कहिए क्या काम है आपको क्या ये राजेश और राहुल का घर है हाँ उनी का घर है बेटा तुम्हारे आम खाकर मेरी पतनी ठीक हो गई वो काफी लंबे समय से बिमार थी मैंने एक से बढ़कर एक बड़े डाक्टरों से उसका इलाज करवाया लेकिन कोई भी उसे ठीक नहीं कर पाया लेकिन जैसे ही उसने वो आम खाये जो मैंने तुमसे खरीदे थे वो बिलकुल ठीक हो गई तुम्हारे आमों ने तो चमतकार कर दिया सेट धनिराम राहुल को अपने यहां नौकरी पर रख लेता है मनौहर जी मैंने जो करजा आपको दिया था वो चुकाने का समय आ गया है लाला जी मुझे थोड़ी मोहलत और दे दीजिए मेरे बेटे की नौकरी लग गई है बस एक दो महिने में मैं आपका पूरा कर्स चुका दूँगा नहीं नहीं मैं आपको और समय नहीं दे सकता आज से आपकी जमीन और ये बगीचा मेरा हुआ लेकिन कुछी दिनों बाद बगीचे में लगे पेड़ धीरे धीरे सूखने लगते हैं एक दिन वो सभी आम के पेड़ पूरी तरह सूख जाते हैं हाए मेरी फूटी किसमत मेरे पैसे भी गए और आम का बगीचा भी गया अगर मैंने लालच ना किया होता तो आज मेरे पैसे मेरे पास होते मुझे इतना नुकसान नहीं उठाना पड़ता राहुल पूरी इमानदारी से अपना काम करता है तब ही सेड धरी राम राहुल के पास आता है राहुल बेटा मैं तुम्हारे काम से बहुत खुश हूँ तुम्हारी काबिलियत की बज़ा से हमारी कमपनी को और भी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन के कॉंट्रैक्ट मिलने लगे है ये सब तो आपका विश्वास और भगवान का आशिरवाद है सेट जी बेटा अब से मेरा सारा काम का आज तुम ही संभालोगे और पूरी साइट को तुम्हें ही मैनेज करना है तुम्हारी पगार भी मैंने तीन गुनी करने का फैसला कर लिया है सेट जी की बात सुनकर राहुल की आँखों में आसू थे एक समय जहां राहुल को छोटी मोटी नौकरी नहीं मिल रही थी आज वो मैनेजर बन चुका था राहुल खुशी खुशी घर जाता है मा सेट जी ने मेरी इमानदारी से खुश हो कर मुझे अपनी कंपनी का मैनेजर बना दिया है मा बैंक से लोन मिल गया है अब हम अपने खेट से ज़्यादा बड़े खेट खरीच सकते हैं ये सब क्रिश्न जी की लिला है काना के आशिरवात से सब कुछ ठीक हो गया हाँ राजेश की मा तुम बिलकुल सही कहती हो हम सब तुम्हारी भक्ती पर शक करते थे लेकिन आज तुम्हारी भक्ती ने हमें सभी मुसीबतों से बाहर निकाल लिया हाँ मा जी अगर क्रिश्न जी के वो जादो याम खाकर सेट जी की पत्नी ठीक ना हुई होती तो आज ये सब जो हो रहा है वो नहीं होता बोलो वृंधावन बिहारी लाल की जै इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी की मजपूरी का फायदा नहीं उठाना चाहिए क्योंकि समय हमेशा एक जैसा नहीं रहता समय सबका बदलता है हमेशा सबसे मिलचुल कर रहना चाहिए और किसी भी काम को छोटा या बड़ा नहीं समझना चाहिए माधवी ये देखो आज मैं अपने मोती के लिए कितनी हरी हरी घास और चारा लाया हूँ पर ये मोती है कहां खूटी से तो बधा नहीं हुआ है कस्तूरी ले गई है उसे घुमाने मोती की आदत को बिगार दिया है तुमारी बिट्या ने और मोती भी कम नहीं है जब तक शाम के वकत कस्तूरी उसे पूरे गउं में घुमाने ना ले जाए उसे भी चैन नहीं आता लो आ गई तुमारी लाडली बापू मोती को बहुत जोरों की भूख लगी है आप क्या लाए हो ये देख मैं अपने मोती के लिए हरी हरी घास पे पौधों की टहनिया और सूखा चारा लाया हूँ ये ले मोती बेटा आराम से खा मोती चारा खाकर कितना खुश हो रहा है मा बापू मेरा बच्चा मेरा मोती ये तो हम सब की जान है मोती बेल शम्भू और उसके परिवार का लाडला था मोती खेतों को जोतने में शम्भू की बहुत सहायता करता था लगभख सारा काम खेतों का शम्भू मोती की सहायता से निपटा लेता था कुछ गाउं के लोग शम्भू की सफलता से जलते थे जिनमें से एक था हरिया जो शम्भू से बहुत इर्शा करता था ऐसे ही एक दिन अरे शम्भू तू सुबा शाम शिव मंदिर में पूजाई करता रहता है कुछ दिर अपने दोस्तों के साथ भी समय बिता लिया कर शाम का वक्त है आजा तो घड़ी हमारे साथ भी कुछ खा पी ले नहीं हरिया भाई मैं ये सब नहीं लेता हूँ मैं तो बस भगवान शिव का भगत हूँ और उन्हीं की पूजा में अपना समय बिताता हूँ मुझे उसी में खोशी मिलती है हरिया भाई मैं देख रहा हूँ हरिया गुस्से में घर आ जाता है कुछ दिनों बाद शम्भू की बेटी के रिष्टे की बात चलती है और लड़के वाले कस्तूरी को देखने आते है हर देखो शम्भू भाई मैंने तुम्हारा गाउं में बहुत नाम सुना है तुम्हारा परिवार भी बहुत अच्छा है और हमें कस्तूरी बिटिया जैसी बहु ही अपने बेटे के लिए चाहिए एक काम करते हैं शादी के लिए तीन महीने बाद का कोई अच्छा महूर्त देखकर तारीख रख लेते हैं क्यों ठीक रहेगा ना अब लक्षमी चन जी जैसा आप ठीक समझें लड़के वाले कस्तूरी से रिष्टे की बात पकी करके चले जाते हैं आपने लड़के वालों से कह तो दिया पर तीन महीने में हम इतने पैसे शादी के लिए कैसे जोड़ पाएंगे तुम चिंता मत करो माधवी कस्तूरी की शादी की बात पकी होने की ख़वर हरिया को लग जाती है वो इस बात को बरदाश नहीं कर पाता है मेरा अपमान करके यह शंभू इतना खुश कैसे रह सकता है इसकी सारी खुशी उसी बैल में है उसी बैल के भरोसे यह हवा में उड़ रहा है तब हरिया उठा और उसने शंभू के घर जाकर मोती के चारे में जहर मिला दिया सुब़ जब शंभू की आँख खुले तो उसने देखा यह क्या हो गया माधवी कस्तूरी बिटिया जल्दी आओ देखो हमारा मोती बेसुत पड़ा हुआ है इसके मुँसे ज़ाग निकल रही है कहीं इसने कुछ गलत तो नहीं खा पी लिया हे शिव शंकर मेरे मोती को यह क्या हो गया हे भोले नाथ हमारा मोती नहीं मर सकता इसे कुछ नहीं हो सकता बाबा बाबा मोती को क्या हो गया मोती कुछ पोल क्यों नहीं रहा हे भोले नात ये क्या अनर्थ हो गया हमारा मोती इस दुनिया से कैसे जा सकता है हमारा मोती, हमारा बच्चा मोती के मर जाने से शंभू, माधवी और कस्तूरी तीनों का बहुत बुरा हाल था एकिन शम्भू भगवान शंकर के मंदिर में सिर्फ पटक पटक कर खूब रोया हे इश्वर मेरे मोती को क्या हो गया मुझे मेरा मोती वापस दे दो प्रभू मैंने आपकी हमेशा सक्चे मन से पूजा की है मेरे मोती को आप ऐसे नहीं चीन सकते यदि मैंने सक्चे मन से आपकी पूजा की है तो प्रभू मेरे दुख दूर करो मेरे मोती को वापस भेश दो प्रभू शम्भू भगवान शंकर की मूर्ती के आगे बिलक बिलक करो रहा था तभी उसे मंदिर के द्वार पर एक बैल आता दिखाई दिए जो देखने में मोती जैसा ही था शम्भू भगवान शंकर का आशिरवाद मान कर खुशी खुशी उस बैल को घर ले आता है और आकर सारी बात माधवी और कस्तूरी को बताता है बाबा ये बैल तो बिलकुल हमारे मोती जैसा है मुझे तो ऐसा लगता है भगवान शंकर ने हमारे मोती को वापिस भेच दिया है देखो बाबा ये मुझे पहचानता है मेरे हातों से चारा भी खा रहा है हे शिफ शंकर आपने इस बैल को भेज़ कर हमारे सारे दूब दूर कर दिये मुती के रूप में उस बैल के आजाने से शमभु की सारी परिशानी दूर हो गई थी मानो उस बैल में ऐसा क्या जादू था कि मुती जब शमभु के साथ उस बैल से हल जोता तो मिंटो में काम पूरा हो जाता कुछे दिनों में शंभू के खेट फसल से लहराने लगे, फसल पक कर तयार हो गई, शंभू ने उसे अच्छे दामों में बाजार में बेच भी दिया, कस्तूरी की शादी के दिन नस्दी का रहे थे, शंभू उस बैल की मदद से खेट पर बहुत जल्दी काम करने लगा था, ये बात जब हरिया को पता चली तो उसने दुबारा अपनी चाल चलने की सोची इस शंभू की तो खुशी का ठिकाना ही नहीं है बड़े जोर शोर से अपनी बेटी की शादी की तयारिया कर रहा है इसके पास दूसरा बैल जब से आया है तब से ये ज़्यादा खुश दिखाई दे रहा है मुझे इसके दूसरे बैल को भी मारना होगा सब सोच चुके हैं जल्दी से इस बैल के चारे में सहर मिला देता हूँ ये भी मोती के पास उपर पहुँच जाएगा हरिया जैसे ही उस बैल के पास जाता है बैल मानो किसी जादूई शक्ती से अपनी रसी खोल लेता है और हरिया के पीछे भागने लगता है हरिया चिलाता है कोई बचाओ बचाओ मुझे ये बैल मार देगा मुझे मार देगा मुझे माफ कर दो, मैं ऐसी गलती दुबारा नहीं करूँगा मोती बेटा, रुख जाओ, हरिया के पीछे मत भागो शम्मु भाई, मुझसे गलती हो गई मैंने इतुमारे पहले बैल को जैर दे कर मारा था मैं इसे भी जैर दे कर मारने वाला था पर बता नहीं, ये बैल कोई जादू ही बैल है इसने अपनी रस्तियां खोल ली और मेरे पीछे भाग पड़ा इससे कहो, मुझे माव कर दे, मैं आज के बाद कभी भी किसी के जाद गलती करूँगा जैसे ही हरिया अपनी गलती मानता है, वो बैल शान्त हो जाता है और वापिस शंभू के पास लोटाता है गाउं के लोगों की सलाह पर हरिया को उस गाउं से निकाल दिया जाता है हरिया को उसके किये की सजा मिल जाती है शंभू धूम धाम से अपनी बेटी कस्तूरी की शादी करता है शंभू और माधवी उस बैल को भगवान शंकर का आशिरवाद मान कर उसके साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं